तो आपको सबसे पहले यहाँ पे गूगल ओपन कर लेना है और गूगल ओपन करने के बाद जो है इसमें मानव संपदा आपको यहाँ पे सिंपली टाइप करना है। वो सेम उसी तरह से है जैसे आप नॉर्मली लॉगिन करते हैं। मानव संपदा को यहाँ पे आपको ओपन कर लेना है वेबसाइट को। सेम पूरा प्रोसेस जो पहले लॉगिन होता है, यूजर आईडी आपका यहाँ पे पासवर्ड। सबसे पहले आप बेसिक एजुकेशन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। बेसिक एजुकेशन सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे यूजर आईडी अपना डालना है, अपना पासवर्ड डालना है। उसके बाद जो कैप्चा का टेक्स्ट आता है वो आपको सिंपली यहाँ पे मेंशन करना है। आपको ध्यान रखना है कि कैप्चा का, का जो जितने भी लेटर्स हैं कैपिटल स्मॉल उसको अच्छे से मेंशन करना है। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर दे रहा हूँ। यहाँ मैंने सिंपली लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का ये पेज खुल के आ जाता है। तो ये मेरा पेज है, जो भी डिटेल्स है यहाँ पे सिंपली हैं। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे A C R A P A R करके यहाँ पे उसके बाद एक पेरोल का ऑप्शन आता है। यहाँ पे देखिए मैंने टिक किया हुआ है यहाँ पे। इस पेरोल पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप पेरोल पे क्लिक करेंगे आपके पास दो ऑप्शन आएगा, बेसिक एजुकेशन और सैलरी स्लिप। तो आपको बेसिक एजुकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ हमने बेसिक एजुकेशन पे जो है क्लिक कर दिया। उसके बाद देखिए आपको तीन ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे, सैलरी स्लिप, अटेंडेंस और रिटायरमेंट। तो आपको सिंपली यहाँ पे अटेंडेंस पे क्लिक करना है क्योंकि हम यहाँ अटेंडेंस को जो है वेरीफाई करने वाले हैं। तो सिंपली यहाँ पे हम अटेंडेंस पे क्लिक करेंगे। सैलरी स्लिप पे अगर आप क्लिक करते हो तो फिल अटेंडेंस जो भी हो वो सारी चीज़ें आती हैं। तो यहाँ पे हम अटेंडेंस में सबसे पहले करेंगे फिल अटेंडेंस। तो फिल अटेंडेंस पे जैसे ही हमने क्लिक किया, आप देख सकते हैं जो भी एम्प्लॉय हैं हमारे अंदर अंडर में जो वर्क कर रहे हैं उन सारे का डिटेल जो है यहाँ पे आ जाएगा। वन टू थ्री हैं तो तीनों लोग का डिटेल आ जाएगा। अब सपोज दैट इसमें आपको करना है कि आ, किसी ने छुट्टी ले रखी है, किसी ने ले रखी है, तो मान लीजिए यहाँ पे इन्होंने छुट्टी नहीं ले रखी है, उनका छुट्टी मुझे यहाँ पे मेंशन करना है। तो मैं सिंपली वहाँ पे क्लिक करूँगा। उसके बाद डेट का यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है लीव फ्रॉम से, ठीक है। उसके बाद आप राइट साइड जैसे स्क्रॉल करेंगे इसको तो आपका जो है दूसरा वाला ऑप्शन आएगा। तो सबसे पहले मैं डेट यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ कि किस डेट में इन्होंने छुट्टी ले रखी है और ये कह रहा है कि डेट जो है वैलिड होनी चाहिए। तो हमने five four two thousand twenty one कर दिया। और उसके बाद जब हम लेफ्ट इसको स्क्रॉल करेंगे पेज को तो आप देखेंगे कि राइट साइड में ये पैनल खुल के आएगा। अब नंबर ऑफ लीव जो डेज़ है ये ऑलरेडी फिल हो जाएगा, उसमें आपको फिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। राइट साइड में देखिए टू करके आया है।
फ्रॉम से टू तक लीव टू, मतलब कितनी तारीख से वो लीव ले रहे हैं, कितने तारीख तक। तो ये वैलिड डेट है, जी हाँ बिल्कुल वैलिड डेट है। एक ही दिन का है तो हम दोनों डेट में सेम फिल कर देंगे, फाइव से लेके फाइव तक। अब यहाँ पे क्या करना है, कैसा ये लीव है, तो ये नॉर्मल कैजुअल हमने यहाँ पे फिल कर दिया है। कैजुअल फिल करने के बाद लीव का जो स्टेटस है वो भी आपको यहाँ पे फिल करना है कि सेंशन हुआ है कि नहीं सेंशन। तो हाँ बिल्कुल ये सेंशन हुआ है लीव। और रिमार्क्स में आप कुछ भी यहाँ पे आ, लिख सकते हैं, जैसे अगर डोमेस्टिक वर्क या कोई भी चीज़ें हैं आप उसको रिमार्क डाल सकते हैं, वो जानकारी के लिए कि हमने कौन सा लीव इनका अप्रूव किया था। तो सिंपली इतना करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। बाकी सारा पेज आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, सबमिट कर देना है। और रिमार्क आपको कुछ ना कुछ ज़रूर यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। देखिए रिक्वायर्ड करके आ रहा है कि मतलब ये इसेंटियल है, इसको आपको भरना ही भरना है। तो मैं इससे इसमें सेम कुछ नहीं भरता, मैं इसमें सेम कैजुअल लीव ही यहाँ पे मैं मेंशन कर दे रहा हूँ। तो मैंने मेंशन कर दिया, उसके बाद मैंने ओके कर दिया। अब देखिए सक्सेसफुली सेव्ड आ रहा है, इसका मतलब जो डिटेल थी मैंने सक्सेसफुली उसको फिल कर दिया है। अब इसमें कोई और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब सिंपली हमें क्या करना है, अपने अटेंडेंस को लॉक करना है। लॉक करने के लिए हम फिर से जो है पेरोल में जाएंगे, हम बैक नहीं करेंगे क्योंकि ये और नॉर्मली मैं फ़ोन से करने के लिए आपको बता रहा हूँ। इनका देखिए ये लीव जो है कैजुअल लीव का डेट का पूरा शो कर रहा है, फाइव से लेके फाइव तक एक दिन का इनका डिटेल, इनका जो है E H M R M S code भी यहाँ पे शो कर रहा है। और अटेंडेंस का जो ड्यूरेशन है वो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च से ट्वेंटी अप्रैल तक का ये भी शो कर रहा है। तो यहाँ तक जो है हमने कर लिया है। अब सिंपली हम क्या करेंगे कि पेरोल में जाएंगे, फिर बेसिक एजुकेशन को हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब बेसिक एजुकेशन को क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आपको यहाँ पे फिर से खुल के आएगा। फिर वही चीज़ कि सैलरी स्लिप या अटेंडेंस, तो हम यहाँ पे अटेंडेंस पे जाएंगे और अब इस बार जो है हम लॉक अटेंडेंस पे क्लिक कर दिया है हमने। तो लॉक अटेंडेंस पे क्लिक करने के बाद हमें जो हमारी डिटेल है यहाँ पे शो हो रही है। इस तरह से आप देखिए तीनों जो तीन यहाँ पे स्टाफ है तीनों की डिटेल यहाँ पे शो हो रही है। यहाँ पे कितने लीव्स हैं और क्या है, all days present, casual leave किनका है किनका नहीं है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बहुत ईजिली जो है वो शो हो रही हैं। इसके बाद हमें सिंपली इसको लॉक करना है। देखिए नीचे लॉक का एक आइकॉन आ रहा है बन के, तो इसको लॉक करेंगे तो पूछेगा are you sure you wish to lock three records, तो हम सिंपली ओके कर देंगे। और ओके करने के बाद देखिए सक्सेसफुली लॉक थ्री रिकॉर्ड्स, तो यहाँ पे ये आ गया है कि हाँ आपने जो है तीनों को सक्सेसफुली लॉक कर दिया है। लॉक होने के बाद कुछ इस तरह का एक पेज दोबारा जो है वो खुल के आएगा।
थोड़ा सा नेटवर्क स्लो है, हाँ इस तरह से देखिए आ गया। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट करने का, मतलब जो डेटा आपने लॉग किया है उसको आप प्रिंट भी कर सकते हैं। एक बार फिर से आप वेरीफाई कर लें कि जो हमने लॉग किया है वो सही है। प्रिंट करने के लिए हम सिंपली क्लिक करेंगे प्रिंट पे, तो कुछ इस तरह का पेज यहाँ पे खुल के आएगा। ये प्रिंटिंग फॉर्मेट है, यानी कि ये पूरा same black and white colour में है। इसको आप नॉर्मली प्रिंट कर सकते हो, या अगर आप फ़ोन से कर रहे हैं तो इसको आप नॉर्मली सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए थ्री डॉट पे आप क्लिक करेंगे, राइट साइड में जो थ्री डॉट है उस पर क्लिक करेंगे आप, और वहाँ से जाके आप इसको सेव कर सकते हैं। यहाँ पे हमने क्लिक किया और सेव का जो आइकॉन था एरो वाला उस पर हमने क्लिक कर दिया। ये हमारा डेटा जो है वो सेव हो गया। अब इसको हम प्रिंट आउट करके यूज कर सकते हैं, या हम स्क्रीनशॉट लेके ले सकते हैं, उसी तरह से भी हम इसको यूज कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का ये प्रोसेस था। I think आपको पूरी तरह से ये चीज़ें जो है समझ में आई होंगी, और चीज़ें बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल नहीं होती हैं फ्रेंड्स। आप लोग बहुत इत्मीनान से करिएगा इस चीज़ को, क्योंकि ये सीधे जो है वो मानव संपदा वेबसाइट पे अपलोड होता है। तो अपलोड होने के साथ साथ चीज़ें आपकी सही अपलोड हों, एरर ना हो, इसके लिए ये वीडियो आपके लिए है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि मैं और आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियोस और इतने हेल्पफुल वीडियोस आपके लिए ला सकूँ। Thank you very much for that.